हलो एवरिबन मैं हूँ मोनिका और स्वागत है रमोना किचन में जब आपको टीफिन में या फिर नाश्टे में कुछ गर्मा गरम चटपटा और मज़ेदार खाने का मन हो तो ये रेसेप पे आप जरूर ट्राइ कीजिएगा या फिर जब आपको खाने में रोटी सबजी के अलावा कुछ और टेस्टी सा मज़ेदार सा खाना हो तो आप इसको बनाएंगे और खाएंगे तो आपको बिल्कुल भी भूख नहीं लगेगी आपको रोटी की जरुरत महसूस नहीं हो गई तो ये टेस्टी सा मज़ेदार नाश्टा बनाने के लिए हमें चाहिए एक बाउल में मैंने एक कप सूजी डाल दी है बोटी या बारी का आप कोई भी सूजी ले सकते हैं साथ ही मैंने आधा कप दही डाल दिया है और आधा कप मैंने यहाँ पर डाल दिया है पानी तो तीने चुजों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक गाड़ा सा बेटर बना कर हम तयार कर लेंगे तो अब हम इसको दस मिनट के लिए ढखकर रेक देंगे तब तक हम चटनी की तयारी कर लेते हैं तो एक मज़दार सी टेस्टी सी चटनी हम इसके साथ बनाएंगे जिसके लिए मैंने एक मिक्सी जार लिया है जिसमें वन फोर्थ कप मैंने डेसिकेटेड नारियल डाल दिया है अगर आपके पास फ्रेश नारियल है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं वन फोर्थ कप पी मैंने यहाँ पर नमकीन यानि की भुजिया डाल दी है जो की स्पाइसी चटपटी है साथी हम एक हरी मिच और आधा इंच अंदर का टुकड़ा डाल देंगे स्वाद अनसार हम इसमें नवक एड़ कर देंगे और मैंने यहाँ पर वन फोर्थ कप दही लिया है मैंने तीनों चीज़ें बराबर मातरा में ली है आप अपने अकोर्डिंग कम ज़ादा कर सकते हैं दही मैंने यहाँ पर खटा नहीं लिया है फ्रेश दही यूज किया है और मिक्सिजार में हम इसको पीस लिए और हमारी चटनी है बन कर तयार हो गई है यह चटनी बहुती जल्दी बन कर तयार हो जाती है और बहुती टेस्टी लगती है एक बर आप इससे जरूर ट्राइ किजिएगा तो यहाँ पर मैंने चटनी को एक कटोरी में निकाल लिया है तो मैंने इसमें तड़का नहीं लगाया है अगर आपको तड़के वाली चटनी जाहिए तो आप इसमें तड़का लगा सकते है चटनी तयार हो गई है तो अब हम सुजी को देख लेते हैं तो यह देखिये, सुज़ी है, आपण अच्छे से फूल चुकी है बिलकुल अच्छे से ये सेट हो चुकी है, तो अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, यहां पर बहुत है ज़्यादा गाडी हो गई है तो मैं यहाँ पर कच्छा जीरा डाल दिया है और अब हम इसमें एड कर रहे हैं चिली फ्लेक्स अगर आप छोटी बच्चों के लिए बना रहे हैं तो तीखा आप अपने कर सकते हैं सनाके अगर और अब हम इसमें तरका लगाएंगे जिसके लिए मैंने मैंने एक चममच ऑईल गर squish कर लिया है कुछ तड़के के लिए मैंने यहाँ पर moo अइप डाल कुछ चना की डाल और एक चमस्ट मैंने यहां पर साथ ही मैं ड्राय करीप्स डाल दी हैं और तड़का पन में भो इसे डाल कर अच्छे से चटका गाले ंंगे अच्छे चाहते हैं तो बिना तड़के के भी आप इस नाश्टे को बना सकते हैं अब हम इसके अंदर वन फोर्थ चमच बेकिंग सोडा डाल देंगे अगर आपके पास सोडा नहीं है तो आप आधा चमच इन्मो पाउडर भी डाल सकते हैं साथ ही मैं इसके उपर थोड़ा सा पानी आ अगर आपके पास नॉन स्टिक पैन है या फिर अपे में कर आप उसमें भी इस नाश्टे को बना सकते हैं लेकिन मैं यहाँ पर आज आपके साथ बंडोसा की रेसिपे शेयर कर रही हूं इसलिए मैं यहाँ पर तड़का पैन का यूज किया है इससे जो शेप आएगा बिल इससे यह फूल गया है और अब हम इसको पलट लेंगे और कलर भी कितना अच्छा आया है बिल्कुल गोल्डन ब्राउन कलर के हो गए है इसी तरह से हमें इसको सेख लेना है तो अब हम इस पर लगा रहे हैं बटर आप बटर ओयल कुछ भी लगा सकते हैं जो आपको पसंद हो मैंने यहाँ पर दोनों चीजें यूज की हैं तो अब हम इसको पलट लेते हैं तो यह देखिए इधर से भी अच्छे से यह कुख हो गया है इधर भी हम बटर लगा लेते हैं और इसको सेक लेते हैं तो इस तरह से यह आप बंडो सा है वह बना कर तयार कर सकते हैं बिल् लिया है तो मैं आपको दूसरा भी बना कर बता देती हूं मैंने यहाँ पर पहले वाले में बहुत ही कम और यूज किया था अब मैं यहाँ पर थोड़ा ओएल ज्यादा यूज करके इसको बना कर बता रही हूं यह थोड़ा सा ज्यादा क्रिस्पी हो जाएगा अगर आप थोड़ा ओयल है वह ज्यादा यूज करेंगे तो अब देखिया आप कितने अच्छे से फूल गया है हमने इसको भी पलट लिया है और इसका भी कलर देखिए बहुत ही अच्छा आया है तो अगर आपको लगता है कि आपका पहना वह जादा गर्म हो गया है तो आप गैस ब होते हैं कि आप इसे बार बार बनाना चाहेंगे अगर आपका रोटी खाने का मन नहीं है सबजी रोटी से बोर हो चुके हैं तो आप इस तरह का नाश्ता है वह बना कर खा सकते हैं और अगर आप इस तरह से नाश्ता बना लेंगे तो आपको बिल्कुल भी भूक नहीं और घरत पर रखी हुए समान से ही आप इसको बना कर तयार कर लेंगे आप इसे बच्चों को टिफिन में भी दे सकते हैं या फिर लंच और दिनर में भी इसको बना सकते हैं तो आप इसे बास जरूर ट्राइ कीजिएगा वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक शेयर और सब् अगली रेसिपी में थैंक्स वर वोचिए।